Service channel में आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं जिस शेयर के बारे में बात करने वाला हूं वो एक ऐसा शेयर है जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी पहले भी एक वीडियो बना रखा था और मैंने आप लोगों को इस स्टॉक में बाय करने के लिए रिकमेंडेशन दिया था। Disclaimer देना चाहता हूँ, sebi registered advisor नहीं हूँ, तो कृपया निवेश करने से पहले आप खुद की रिसर्च या अपने financial advisor की सलाह जरूर ले लें। साथ ही साथ हमने अपनी पेड सर्विस स्टार्ट करी है, अगर आप उसका मेंबर बनना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप उसे ज्वाइन कर कर किसी तरह की भी क्वेरी चाहते हो तो हमको व्हाट्सएप आप कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगा, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये कंपनी करती क्या है। देखिए, auto ancillaries, auto auto component जो भी होते हैं, वो चाहे टू व्हीलर के हों या फोर व्हीलर के हों, एग्रीकल्चर के हों या अन कॉमर्शियल कंपोनेंट के हों, हर तरह के कंपोनेंट बनाती है कंपनी। आप लोगों को नाम यहाँ दिख गया होगा, मैं बात कर रहा हूँ टॉलब्रोस के ऊपर। टॉलब्रोस का करंट प्राइस अगर आप देखें तो चार सौ पचास रुपये के आसपास देखने को चल रहा है। देखिए, आप टू व्हीलर के लिए गैसकेट्स बनाते हैं ये, उसके साथ ही साथ forged and machine part, rubber hoses, four wheeler के लिए power train heat shield, under body heat shield, उसके साथ ही साथ forged and machine part, gaskets, suspension part, suspension bushes, rubber hoses जैसे प्रोडक्ट ये कंपनी बनाती है। Light and heavy commercial vehicles के लिए power train heat shield, gaskets, यानी कि हर एक सेगमेंट में गैस्केट्स या जो भी कंपोनेंट यूज़ होते हैं ऑटो के अंदर, वो सारे प्रोडक्ट ये कंपनी बनाती है। अब इस शेयर्स को देखिए, एग्री मशीनरी जैसा मैंने बोला, इन सभी पे देखिए आप यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो हर तरह के ये कंपोनेंट बनाती है। देखिए, इस शेयर पर बात करने का मेरा मकसद बस इतना सा ही है क्योंकि आने वाले समय में जैसा कि आप देख सकते हो कि इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स का काफ़ी क्रेज़ देखने को मिल रहा है हमको। तो जो भी कंपनियां इस तरह के प्रोडक्ट बनाती हैं या उससे रिलेट करने वाले बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, उनके शेयर में हमें एक अच्छी खासी तेज़ी भी देखने को मिली है। उसके साथ ही साथ टॉलब्रोस में जो वीडियो बनाने का मकसद है वो इतना ही है क्योंकि जो बड़े-बड़े निवेशक हैं वो भी इसमें हिस्सेदारी लगातार उठा रहे हैं। इसके पहले भी मैंने वीडियो के माध्यम से आप सभी को अपडेट देने की कोशिश करी थी। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या है, देखिए इसका जो इंट्रिंसिक वैल्यू है शेयर की, करंट प्राइस अगर आप देखें तो less than the intrinsic value, return on equity अगर वर्सेस एफडी देखें तो stock has been generating better return on equity than bank FD, यानी बैंक एफडी के मुकाबले यह स्टॉक ज़्यादा बेहतर रिटर्न बना कर कर हमको दे रहा है। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है जब आपको एफडी से भी अच्छे रिटर्न कोई स्टॉक बना रही है, वो भी एक स्मॉल कैप कंपनी अगर है तो इससे अच्छी बात मेरे हिसाब से तो कुछ भी नहीं हो सकती है।
एंट्री पॉइंट की बात करें तो good time to consider as stock is not in overbought zone. Stock अपने ओवरबॉट जोन में नहीं है, लेकिन एक रेड फ्लैग देखने को मिल रहा है। इसका कारण क्या है, क्योंकि स्टॉक में ऑलरेडी इतना ज़्यादा मूवमेंट देखने को मिला था कि इसको एएसएम लिस्ट में डाला गया है। तो एएसएम लिस्ट में स्टॉक है, लेकिन आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। पीई रेशियो देखें तो सेक्टर का पीई अगर आप यहाँ देखें तो सेक्टर का पीई हमें देखने को मिल रहा है 494.52 का। वहीं इस कंपनी का पी मात्र 15.75 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। Price to book value ratio 2.35 का है, वहीं सेक्टर का 6.6% का है। तो यानी कि अगर आप प्राइस टू बुक वैल्यू देखें या पी रेशियो देखें, हर एक पैरामीटर में ये कंपनी काफ़ी रीजनेबल हम लोगों को ट्रेड होती हुई देखने को मिल रही है, अगर आप मार्केट में अनलिस्टिंग कंपनियों से इसकी तुलना करते हैं तो। साथ ही साथ फाइनेंशियल ट्रेंड में भी लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। 2018 में अगर आप देखें तो 204 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू था, जो कि 2019 में 270 करोड़ का हुआ। यहाँ सब सभी लोगों को पता है कि कोविड की पहली जो कोविड का जो पहला प्रकोप था वो हम सभी को देखने को मिला था। उसमें बड़ी से बड़ी कंपनियाँ को भी अपने रेवेन्यू में कमी देखने को मिली थी। आप चाहे रिलायंस की बात कर लें, टीसीएस की बात कर लें या विप्रो की बात कर लें, जो भी बड़ी कंपनियां हैं। अब बाकी आईटी कंपनियां अन्य कंपनियों के मुकाबले उतने ज़्यादा लॉस नहीं कर पाए थे, क्योंकि इनका वर्क फ्रॉम होम भी चल रहा था। तो आईटी कंपनियों में अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला था। लेकिन अगर आप बात करें उन प्रोडक्ट्स की जिनकी डिमांड कोविड में काफ़ी कम हो गई थी, उन सभी के रेवेन्यू में हमको डाउन देखने को मिला था। वहीं साथ ही साथ 2021 में इनका रेवेन्यू बढ़कर 239.37 करोड़ का हो चुका है, यानी कि रेवेन्यू में सुधार देखने को मिल रहा है। वहीं प्रॉफिट आप देखें नीचे ग्रीन कलर से किया हुआ है, प्रॉफिट भी लगातार इनका बढ़ रहा है। यहाँ पर मैं आप लोगों का ध्यान एक न्यूज़ पर केंद्रित करना चाहता हूँ कि shares of Talbros automotive component rallied 13% to registered a new life time high at rupees 498.35 on the BSE in Wednesday intraday trade backed by heavy volume. In the past two trading session, the stock of auto parts and equipment firm has surged 27% after data revealed that high net worth individual investor bought a more than 2% stake in the company during October-December quarter Q3 FY22 via open market. देखिए न्यूज़ थोड़ी पुरानी ज़रूर है, लेकिन बताने का मकसद इतना ही है कि जो नए व्यूवर्स हैं जिनको इस बारे में पता नहीं है, तो जो बड़े-बड़े मार्केट के दिग्गज इन्वेस्टर हैं, बात करें विजय केडिया की या डॉली खन्ना की, जैसे बड़े इन्वेस्टर ने इस कंपनी के अंदर ओपन मार्केट में माल उठाया था, जिसके कारण इस स्टॉक ने अभी हाल ही में 498.35% का एक अप देखने को मिला था। हालांकि ये न्यूज़ पुरानी है, अगर आप रिसेंटली हाई की बात करें तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे, वो करीब 600 प्लस के ऊपर हमें देखने को मिला था। वहीं पर according to share holding pattern data for the quarter ended Q three F Y twenty two field by Talbros Automotive reveals that Vijay Kedia held 2.27% stake in the company. Sanjay Dugar, other investor, bought 1,35,000 shares or 1.09% stake in the company during the quarter. He held nil or below the 1% stake in Talbros Auto at the end of September 2021 quarter Q2 FY22 data showed. यानी कि विजय केडिया, डॉली खन्ना और उसके साथ ही साथ संजय दुगर जैसे बड़े इन्वेस्टर ने इसके अंदर माल उठाया है। अगर हम विजय केडिया की बात करें तो उनके पास 2.27% की स्टेक है। वहीं संजय दुगर जी के पास 1,35,000 के शेयर्स हैं, करीब करीब 1.09% की हिस्सेदारी उन्होंने उठाकर रखी हुई है। इसके साथ ही साथ individual share holder who held capital up to rupees two lakhs, यानी कि जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर शेयर होल्डर्स हैं जिनके पास 2 लाख से ज़्यादा के कैपिटल शेयर्स कैपिटल हैं, have been their stake in the company decline to 26.24% in Q3 from 29.44% in Q2। यानी कि उन्होंने थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग किया है तो उनके 29.44% से घटकर 26.24% की रह गई है। Talbros Automotive Components, the flagship manufacturing company of the Talbros Group, was established in the year 1956. 1956 में एस्टैब्लिश्ड ये कंपनी हुई थी, जो कि टॉलब्रोज ऑटोमोटिव कंपोनेंट की फ्लैगशिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है ऑफ द टॉलब्रोज ग्रुप। जो यानी कि टॉलब्रोज ऑटोमोटिव जो कंपोनेंट्स कंपनी है, किसकी फ्लैगशिप, फ्लैग ग्रुप फ्लैगशिप कंपनी है? टॉलब्रोज ग्रुप की ये फ्लैगशिप कंपनी है जो 1956 में एस्टैब्लिश्ड हुई थी। अगर हम इस स्टॉक के 52 वीक हाई की बात करें तो 52 वीक हाई स्टॉक का हमें देखने को मिल रहा है 658 रुपीज़ का। 52 वीक लो अगर देखें तो वो है 190.45 का, यानी कि 52 वीक हाई और 52 वीक लो में काफ़ी बड़ा डिफरेंस आ रहा है। कारण सिर्फ एक इतना ही है क्योंकि एक बहुत ही छोटी सी कंपनी है। अगर हम कंपनी की मार्केट कैप की बात करें तो मात्र 551 करोड़ का, यानी 552 करोड़ का आप मोटा-मोटा मान सकते हैं कि मात्र 552 करोड़ की ही मार्केट कैप है। बहुत छोटी सी कंपनी है, इसलिए उतना ही निवेश करें जितना कि आप अगर इस स्टॉक में गिरावट हो तो आपको दर्द भी ना हो। देखिए, यह मेरी खुद की ओपिनियन है, क्योंकि अगर बड़े-बड़े इन्वेस्टर इस स्टॉक में निवेश कर रहे हैं तो उनके 1-2 लाख रुपए नहीं करोड़ों की वैल्यू होती है इनके शेयर्स में, तो वो अपने इस पैसे को जानबूझकर डुबोने की कोशिश नहीं करेंगे। कोई भी व्यक्ति अगर है तो वो नहीं चाहेगा कि उसका पैसा लॉस हो, क्योंकि विजय केडिया एक काफ़ी अच्छे इन्वेस्टर माने जाते हैं। तो मैं उनकी बात को ध्यान में रखते हुए साथ ही साथ अगर आप इस कंपनी की जो डिमांड फ्यूचर में रहने वाली है, इसके जो बिजनेस में जो प्रोडक्ट बनाती है इस तरह की काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, ऐसा मेरा मानना है। आप मेरी आप मेरी बात से डिसएग्री भी हो सकते हैं, आप उसे डिनाई भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि आप सभी की इस स्टॉक के ऊपर नज़र ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि मेरा इस चैनल को बनाने का मकसद मात्र इतना ही था कि मैं आप जैसे जो आप जो बिगिनर हैं, जो आप नए निवेशक हैं, उनको मैं अवगत करा सकूं उन कंपनियों के कंपनियों से जिनकी मार्केट वैल्यू अभी काफ़ी छोटी कंपनियां हैं और जिनके अगर शेयर्स की बात करें तो उनकी वैल्यूएशन काफ़ी अट्रैक्टिव हमें देखने को मिल रही है। वहीं अगर इसका हम एक मंथ का डेटा देखें तो एक मंथ में ये करीब हमको 21% के आसपास डाउन देखने को मिल रहा है। जैसे अगर आप एक पॉजिटिव वे में देखें तो 21% के डिस्काउंट पे यह हमें स्टॉक अभी देखने को मिल रहा है, जिसमें अगर आप करेंट प्राइस पर पोजीशन बनाते हो तो आने वाले 2 से 3 महीनों के अंदर जो टारगेट मुझे दिख रहे हैं इस स्टॉक के अंदर अचीव होते हुए, वो 52 वीक इसका जो हाई है 650 का, वो मुझे डेफिनेटली अचीव होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो आप सभी को इस स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट पर लगाना है और इसको खासकर एवरी गिप एवरी डिप पर देखिए, मार्केट में अभी क्योंकि इधर रशिया और यूक्रेन का वार चल रहा है तो थोड़ा सा आपको अवेयर रहने की ज़रूरत है, क्योंकि मार्केट में कब क्या न्यूज़ आ जाए ये कहना काफ़ी मुश्किल है। तो अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का है, अगर आप 1 से 2 साल इस स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं तो ज़रूर इस स्टॉक पर आपको नज़र बनाकर रखनी है। देखिए, फिर से कहना चाहूँगा, sebi registered advisor नहीं हूँ, तो कृपया निवेश करने से पहले आप खुद की रिसर्च अवश्य कर लें। मेरा काम बस इतना ही है, मकसद इतना ही है, जो भी रिटेल इनोसेंट इन्वेस्टर हैं उनको मैं उन स्टॉक के बारे में बता सकूं जिस पर अगर आप खरीदारी करते हो करंट प्राइस के ऊपर भी, तो जिसमें रिस्क ज़्यादा, रिस्क बहुत कम हो और रिवार्ड ज़्यादा हो। देखिए, पैसा बनता है उसी कंपनियों में जो मार्केट कैप जिनकी छोटी होती है और क्योंकि उनमें काफ़ी बड़ी चांसेस होते हैं ग्रोथ करने के, तो यह बहुत ही अच्छी पिक हो सकती है मेरे द्वारा। तो आप सभी इन्वेस्टर को इस स्टॉक पर नज़र बनाकर रखनी है। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इसी तरह के latest update पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।